हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है कि आप एशियन पेंट के मास्टर स्ट्रोक ऐप में अपना रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं और उसमें आप अपना paytm account कैसे ऐड कर सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन से और बहुत आसानी से। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। सर्च में जाकर आपको लिखना है मास्टर स्ट्रोक। मास्टर स्ट्रोक लिखते ही आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है मास्टर स्ट्रोक ऐप। तो मैंने इसे पहले ही डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ऐप ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। जिस नंबर को आप Asian paint master stroke app में रजिस्टर्ड करना चाहते हैं तो उस नंबर को आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो आपको नीचे दिख रहा होगा please enter your full name. तो जो आपका शुभ नेम है वो यहाँ पर आपको पूरा डाल देना है। डालने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। जिस नंबर पर आपने रजिस्ट्रेशन करा है उस पर एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ पर डाल देना है। ओ टी पी डालने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। आपको पासवर्ड किस तरीके से रखना है, दो नंबर आपको इंग्लिश वाले डाल देने हैं। उसके बाद एट the date करने के बाद आपको मैथ वाले नंबरों में से जो भी पासवर्ड रखना है वो रख लेना है। उसके बाद आपको देखना है जो आपके सामने सही वाला निशान है, अगर वो सही हो जाता है तो जो पासवर्ड आपने ऊपर डाला है वही नीचे वाले ऑप्शन में डाल देना है। डालने के बाद आपको नीचे एक टिक वाला निशान दिखेगा जिसमें आपको शो पासवर्ड लिखा हुआ है। आप जैसे ही उस पर टिक करेंगे आपने जो भी पासवर्ड डाला हो वो आपके सामने शो हो जाएगा। पासवर्ड देखने के बाद आपको फिर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। आपको अपना बीपी नंबर दिख जाएगा। आपको अपने बीपी नंबर का स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो आपको यहाँ पर अपना बीपी नंबर या आपने जिस नंबर को रजिस्टर्ड करा है उस नंबर को यहाँ पर डाल देना है। नंबर को डालने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो जो आपने अपना पासवर्ड डाला था वो पासवर्ड आपको यहाँ पर डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद आपको नीचे सिंग इन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो फिर हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है। आपको इंग्लिश में रखना है या हिंदी में रखना है, तो मैं यहाँ पर हिंदी भाषा सिलेक्ट कर लेता हूँ। हिंदी भाषा सिलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा।
यहाँ पर आपको दो कॉलम दिखेंगे, तो आपको उनको टिक कर लेना है। टिक करने के बाद आपको नीचे स्वीकार वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसकी लैंग्वेज हिंदी सिलेक्ट की थी, तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें हिंदी में दिखा रहा है। तो आपको दोबारा से लैंग्वेज सिलेक्ट करने के लिए आपको बेल वाले बटन के पास एक और ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको वहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो यहाँ से मैं अपनी भाषा इंग्लिश सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हम फिर से उसी वाले पेज पर वापस आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा मास्टर स्ट्रोक ऐप ओपन हो चुका है। तो आपको अपना Paytm अकाउंट ऐड करने के लिए आपको टोकन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको my account वाला ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यानी कि वो हमारा के वाई सी करने के बाद चालू होता है। तो आपको के वाई सी की जानकारी भी मैं दे दूंगा, आपको के वाई सी किस तरीके से करनी है। तो उससे पहले हम अपना Paytm अकाउंट ऐड कर लेते हैं। Paytm अकाउंट ऐड करने के लिए नीचे आपको ऐड अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले एंटर अकाउंट नेम में आपको अपना नाम डाल देना है जो आपके Paytm अकाउंट पर पड़ा होगा। तो नाम को डालने के बाद आपको नीचे एंटर Paytm नंबर वाले ऑप्शन में जो आपका Paytm नंबर है वो आपको यहाँ नीचे वाले ऑप्शन में डाल देना है। डालने के बाद आपको नीचे क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो आपका जो रजिस्टर्ड नंबर है उस पर एक ओ टी पी गया होगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ पर डालकर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा Paytm अकाउंट सक्सेसफुल हो चुका है। Paytm अकाउंट को चेक करने के लिए आपको यहाँ पर डॉट वाले नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा Paytm अकाउंट ऐड हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आज तक के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।